आक्रामक हैं।
उत्तर प्रदेश का पूरा
यूपी में पहले चरण का चुनाव 10 फरवरी को हो चुका है। 11 जिलों की अट्ठावन सीटों के लिए मतदान हुआ था, जिसमें रालोद सपा गठबंधन का पलड़ा काफी भारी दिखा है, जबकि पिछले चुनाव यानी 2017 में अट्ठावन में से तिरपन सीट भाजपा ने जीती थी। 14 फरवरी को दूसरे चरण का चुनाव है और नौ जिलों की 55 सीटों पर मतदान होगा। दूसरा चरण भी भाजपा की चिंता बढ़ाने वाला है, क्योंकि गठबंधन की कैमेस्ट्री काफी मजबूत दिख रही है। भाजपा ने इन 55 सीटों में से 2017 में 38 सीट जीती थी। भाजपा की पुरजोर कोशिश है कि किसी तरह से गठबंधन की कैमेस्ट्री को बिगाड़ा जाए, जिससे स्थिति सुधरे, लेकिन यह इतना आसान भी नहीं है। वैसे तो भाजपा का दावा है कि पहले चरण की ज्यादातर सीट पर जीत मिलेगी, लेकिन ग्राउंड रिपोर्ट तो इसके उलट होने की ओर इशारा कर रही है। पहले चरण में यह भी देखने को मिला कि भाजपा के कोर वोट में भी गठबंधन की सेंध रही, कहीं कम तो कहीं थोड़ा ज्यादा। जयंत और अखिलेश की मेहनत के साथ ही रणनीति भी सफल होती दिखी, क्योंकि दोनों दलों का पूरा वोट बैंक ट्रांसफर हुआ है। तभी तो जयंत से लेकर अखिलेश काफी उत्साहित हैं। जयंत ने यह कहा भी है कि पश्चिमी यूपी वालों ने रोग ही काट दिया। उधर भाजपा का तर्क है कि बसपा का वोट भाजपा उम्मीदवारों को मिल गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। बसपा वोट बैंक में जो थोड़ा बिखरा हुआ है, उसमें भी गठबंधन को ज्यादा प्रतिशत मिलता दिखा है। हालांकि सही स्थिति तो परिणाम से ही पता चलेगी। वहीं अधिकारियों में नीचे से ऊपर तक सत्ता परिवर्तन की चर्चा बहुत तेज है, क्योंकि जब मेरठ कैंट जैसी सीट पर कड़ा मुकाबला भाजपा की विचारधारा वाले लोग बता रहे हैं तो इससे अंदाजा लगाया जा सकता है, क्योंकि इस सीट को भाजपा की बेहद मजबूत सीट माना जाता रहा है। दूसरे चरण में आजम खान, उनके बेटे अब्दुल्ला आजम और भाजपा छोड़कर सपा में आए धर्म सिंह सैनी की सीटों पर भी मतदान होना है। दूसरे चरण के चुनाव में सीटें वेस्ट यूपी और रुहेलखंड की हैं।